Welcome back from the break नाजरीन, मैं हूं शेफ़ अब्दुल मन्नान और आप देख रहे हैं ज़ायके देश देश के। आ, हमेशा की तरह जैसे कि आजकल हम आपको सीज़न में सर्दियों से मुनासबत रखती हुई रेसिपी सिखा रहे हैं और कोशिश हमारी यही है कि आपके पास ऐसी रेसिपीज़ आएँ जो इस सीज़न के साथ जो है कॉम्प्लीमेंट करें। सर्दी की आमद आमद है और फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम हर घर में आजकल एक वायरल चीज़ें जो हैं वो बड़ी गर्दिश कर रही हैं। तो इन सब चीज़ों का जो वाहिद सोल्यूशन है वो ये कि आप अपनी हेल्थ का ख्याल रखें और ऐसी चीज़ें लें, होम रेमेडीज़ से अपने आप को ट्रीट करें और अपने आप को जो है उससे रिकवर करने की कोशिश करें। उनका सबसे वाहिद अच्छा हल ये है कि आप सूप पिएँ, यखनी पिएँ। अगर यखनी इटसेल्फ नहीं लाइक करते तो कोई अच्छा इंटरेस्टिंग सा मज़ेदार सा सूप बनाएं। हम आपको डिफरेंट रेसिपी दे रहे हैं। हॉट एंड सॉर सूप जो है वो भी आपको आ, सिखा चुका हूँ मैं प्रोग्राम में, और आज हम बना रहे हैं चिकन कॉर्न सूप। बड़ा फेमस सूप है, कॉमन सूप है, हर छोटे बड़े को बड़ा पसंद होता है और एक ऐसा सूप है चाइनीज़ जो हर एक की ज़बान पे जो है वो एक फ़ौरन आता है, चिकन कॉर्न सूप। तो उसकी रेसिपी बताने से पहले एरियल के बारे में बताते चले। एरियल जो है न्यू इम्प्रूव फार्मूलाज के साथ है। माइक्रो क्लीनिंग बूस्टर्स हैं जो कि आपके कपड़ों से दाग धब्बों को एक ही धुलाई में फिनिश कर देते हैं। सो इसको लेके आएँ और अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। स्टार्ट करते हैं इंग्रेडिएंट्स से। इंग्रेडिएंट्स के लिए बड़े सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं। चिकन है, कॉर्न है, जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं वो तो आपको चाहिए ही। कॉर्न आपको चाहिए, स्वीट कॉर्न टिन वाला ले लें वो भी ठीक है। अगर आप मकई के दाने, भुट्टे का सीज़न है तो उसको बॉईल करके आप उसको दाने जो अलग कर लें और उसको चॉप कर लें, कोर्सली चॉप कर लें, बिल्कुल पेस्ट नहीं करना। देखें यहाँ पे मैंने जो किया हुआ ये थोड़ा सा रफ है, यानी कि इसमें थोड़ा से कॉर्न नज़र भी आ रहे हैं और बाकी कुछ पेस्ट भी है। ये आप चाहे आपको चाहिए होगा हाफ कप। एक अदद चिकन ब्रेस्ट है, 250 ग्राम्स उसका वेट है, वो आप लेंगे। इसके अलावा आपको four cups of chicken stock चाहिए, यानी मुर्गी की यखनी। अगर आप स्टॉक क्यूब से बनाना चाह रहे हैं तो स्टॉक क्यूब से बना लें, अगर आप पानी यूज़ करके उसके अंदर चिकन पाउडर डालना चाह रहे हैं तो उससे बना लें, और अगर आपको अच्छी प्रॉपर घर की बनी हुई या हड्डियों की यखनी मिल जाए तो उससे बेहतर तो कोई चीज़ ही नहीं है, सो वो यूज़ करें। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चिकन को कट करेंगे इनटू नाइस क्यूब्स, डाइसेस में इसको काट लेंगे, ठीक है जी। ये चिकन बोनलेस है हमारे पास, इसको साइड पे कर देते हैं ताकि थोड़ा सा क्लियर आपको व्यू मिल जाए, ठीक है जी। हमने इसको कर लेना है चॉप, ठीक है। पहले आप इसको करेंगे वर्टिकल स्लाइस, जिस तरह मर्जी कर लें, क्योंकि हमने इसको फाइन चॉप करना है तो इसमें हमें कोई बहुत ज़्यादा शेप का ख्याल नहीं रखना, ठीक है जी। चॉप करने के बाद हम जो यहाँ पे स्टॉक जो है बॉईल कर रहे हैं उसके अंदर हम इसको ऐड करेंगे, ठीक है जी। इस तरीके से आपने इसको चॉप कर लेना है, कीमा बना लेना है, ठीक है जी। ये हमने यहाँ पे अच्छे तरीके से इसका कीमा कर लेना है, ठीक है जी। कीमा हो जाएगा। उसके बाद हमने ये आपने, आप अगर चिकन का कीमा यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप ऐसा करें कि मोटी मशीन का जो कीमा होता है, अपने जो बुचर है, जो आपका कसाब है, उससे कहें कि आपको मोटी जाली से चिकन का कीमा निकाल दे, तो वो भी आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको ये चॉप इस तरह से नहीं करना पड़ेगा, ठीक है जी। इसको आप थोड़ा सा और कोर्सली कर लें ताकि इसके अंदर जो भी इसके रेशे और जो भी इसके फाइबर्स हैं वो अच्छे तरीके से कट जाए और चिकन जो है हमारा अच्छे तरीके से टेंडर हो जाए। ठीक है जी, ये हमारा कोर्सली चॉप्ड जो है चिकन रेडी हो गया। ठीक है जी, इसको हम ऐड कर देंगे इनटू our boiling stock. ये हम यहाँ पे चिकन स्टॉक बॉईल कर रहे हैं फोर कप्स। ठीक है जी, यानी ठीक है जी, ये हमने इसके अंदर, ठीक है जी, यहाँ पे हमने इसको इसको अच्छे तरीके से कुक कर लेना है चिकन को इसके अंदर स्टॉक के अंदर। ठीक है, ये थोड़ा सा बॉईल होता है, साथ ही हम ऐड करेंगे ये हमारे पास स्वीट कॉर्न है हाफ कप। ठीक है जी, ये हम हाफ कप इसके अंदर स्वीट कॉर्न ऐड कर देंगे। ठीक है ना। अच्छा जी, यहाँ पे ये हमने इसके अंदर स्वीट कॉर्न भी ऐड कर दिए। अब इसके अंदर ऐड करना है हमने सीजनिंग्स। ठीक है, ये हम सीजनिंग इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। नमक और वाइट पेपर आपके हस्ब ज़ायका है, जितना भी आप डालना चाहते हैं आप उसके अंदर ऐड कर सकते हैं। ठीक है जी, ये थोड़ा सा नमक, ठीक है, ये हमने इसके अंदर नमक ऐड किया। सूप के साथ हमेशा ये एक ख्याल रखें कि नमक कभी भी तेज़ नहीं किया जाता, क्योंकि नमक मिर्च हमेशा टेबल पे सर्व किया जाता है एज ए कॉन्डिमेंट्स। ठीक है, जिसका जितना टेस्ट होगा वो उसके अकॉर्डिंगली उसको एडजस्ट कर लेगा। ठीक है जी, ये हमने यहाँ पे इसको बॉईल करेंगे, थोड़ा सा अच्छा बॉईल आएगा तो हम इसके अंदर थोड़ी सी सोया सॉस ऐड करेंगे। ठीक है जी, ये हमने यहाँ पे सोया सॉस ऐड कर दी अबाउट वन टीस्पून। ठीक है, ये हमने इसके अंदर सोया सॉस ऐड की, इसको बॉईल करेंगे, चिकन अच्छे तरीके से कुक हो जाएगा क्योंकि चिकन मीट रॉ है। इसके अंदर हमने स्वीट कॉर्न ऐड किए हैं, वो पहले से पके हुए हैं तो उसको इतना कुकिंग टाइम नहीं लगेगा। Just we have to wait till the chicken gets tender. ठीक है जी, हम यहाँ पे देखें ये बड़ा अच्छा सा इसका एक जो है अरोमा यहाँ पे मुझे फील हो रहा है कॉर्न का, और इसके अंदर हमने सोया सॉस ऐड की है, वो भी इसके अंदर बड़े अच्छे तरीके से इन्फ्यूज़ हो चुकी हुई है। और अरोमा से हमें याद आया, फ्रेगरेंस से याद आया कि एरियल जो है उसमें भी न्यू फ्रेगरेंसेज ऐड की गई हैं जो कि आपके कपड़ों को महका देती हैं और आपके कपड़ों में एक अच्छी सी खुशबू को जो है बसा देती हैं। तो अगर आप एरियल इस्तेमाल करेंगे और अपने कपड़े एरियल से जो है वॉश करेंगे तो डेफिनेटली आपके कपड़ों में एक सेंट और परफ्यूम जो है वो इन्फ्यूज़ हो जाएगा। ठीक है जी, ये देखें यहाँ पे, अच्छा जी, ये हमारे चिकन कॉर्न सूप जो है उसको हमने यहाँ पे मज़े से हमारे कॉर्न और चिकन जो हैं वो कुक हो रहे हैं। यहाँ पे हम कॉर्न फ्लावर को डिज़ोल्व कर लेते हैं क्योंकि ये इसको हमने थिक करना है। तो ये हमारे पास हाफ कप कॉर्न फ्लावर है, इसको मैं एक पानी में थोड़ा सा इसका पेस्ट बना लेंगे। ठीक है, अब पेस्ट बनाने के लिए आप इसको अच्छे तरीके से पहले, थोड़ा सा बोल मेरा छोटा है यहाँ पे, तो थोड़ा केयरफुल रह के, ताकि अच्छे तरीके से इसके अंदर कोई लम्स ना रहें और इसके अंदर अच्छे तरीके से हमारा कॉर्नफ्लावर जो है वो डिज़ोल्व हो जाए, ठीक है। ये इतना यूज़ करेंगे कि जितना हमें थिक, इसको थिकन करने के लिए चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। सूप की एक पोरिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जो आपने अटेन करनी है, सो वही पोरिंग कंसिस्टेंसी हमें इसके अंदर रिक्वायर है, ठीक है जी। ये हमने यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारा बड़ा ज़बरदस्त सही कॉर्नफ्लावर जो है हम इसको ऐड करें। इसका डिज़ोल्व होना बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब कॉर्नफ्लावर से थोड़ा थिक हो जाएगा तो हम इसके अंदर एग ऐड करेंगे। एक अदद अंडा जो है आपको ऐड करना है इसके अंदर। अच्छा, एक और टिप है सूप्स के बारे में कि सूप के अंदर हमेशा आपने पहले कॉर्नफ्लावर से उसको थिक करना है, देन आपने लास्ट में ऐड अंडा ऐड करना है। अगर आप पहले अंडा ऐड कर देंगे तो अंडा बिल्कुल फट जाएगा और बिल्कुल उसके अंदर मिक्स हो जाएगा, तो आपको वो बिट्स नहीं आएंगी, उस तरह चंक्स नहीं आएंगे एग के जिस तरह आपको रेस्टोरेंट से मिलते हैं, ठीक है जी। ठीक है जी, ये हमने यहाँ पे इसको कुक कर रहे हैं बड़े मज़े से यहाँ पे, ठीक है जी। अच्छा जी, ये हमारा यहाँ पे कॉर्नफ्लावर भी डिज़ोल्व हो गया, ठीक है जी। अब इसको हम पोर करेंगे, ठीक है जी। थोड़ा सा मैं इसलिए टाइम दे रहा हूँ कि जो हमारा चिकन है वो अच्छे तरीके से कुक हो जाए, ठीक है जी। तो इसलिए हम चाह रहे हैं कि वो अच्छे तरीके से टेंडर हो जाए, देन हम इसको थिक करें, ठीक है जी। यहाँ पे अब इसको हम पोर करेंगे। ये देखिए, जैसे जैसे मैं इसके अंदर ऐड करूँगा तो ये एकदम से थिक हो जाएगा, ठीक है जी। ठीक है, ये देखें जी, अब हमने इसके अंदर इसलिए हमने ऐड करना है, ठीक है जी। इसको इतना कुक करना है कि थोड़ा सा वेट करें ताकि ये थिकन जो उसकी कंसिस्टेंसी है, ठीक है जी, कंसिस्टेंसी इसकी जो है हमें अच्छी सी अटेन हो जाए, ठीक है जी। ये देखिए, ये अच्छा था। अभी इसके अंदर थोड़ा सा और ऐड करेंगे, ठीक है जी। ये देखें, ये देखें हमारा सूप जो है बड़ा ज़बरदस्त सा, यहाँ पे अगर आप देख सकें कि ये देखें चिकन एंड कॉर्न और ये सारे चंक्स इसके अंदर बड़े मज़ेदार से फील हो रहे हैं, ठीक है जी। यहाँ पे हमारा सूप भी है जो थिकन हो गया है। अच्छा, ये ऑलमोस्ट हमारा जो कॉर्नफ्लावर था वो बिल्कुल इसके अंदर कंज्यूम हो गया ऑलमोस्ट पूरे का पूरा। एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक, ब्रेक से वापस आके हम इसके अंदर एग ऐड करेंगे और उसको फाइनल करेंगे। सो आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। Welcome back from the break नाजरीन। यहाँ पे हमारा सूप जो है वो अपने क्लाइमैक्स की तरफ जो है रवा रवा दवा है और यहाँ पे अब उसके अंदर एग ऐड करने का वक्त आ चुका है, क्योंकि अंडे के बगैर जो है सूप आपको इनकम्प्लीट लगेगा, ठीक है जी। तो हम इसको ये देखें, बड़ा ज़बरदस्त सा हमारा सूप की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। उसके अंदर चिकन के चंक्स आगे कैमरा आपको दिखा रहा है, शो करा रहा है। ये देखें कितना ज़बरदस्त इसके अंदर इसकी एक असेंबली सी बन गई है और इसके अंदर बड़ा अच्छा सा कॉम्बिनेशन जो है कॉर्न का और चिकन का हमें नज़र आ रहा है। सो यहाँ पे अब थोड़ा सा अंडे को विप कर लेते हैं, ठीक है जी। इसको हम विप कर लेते हैं अच्छे तरीके से एग को, ठीक है जी। एंड then अब इसके अंदर हम पोर कर देंगे, ठीक है जी, अंडे, ठीक है जी। अब इसको थोड़ा सा पकने का टाइम दें ताकि ये अच्छे तरीके से हमारा जो ये इसके अंदर अंडे के जो चंक्स हैं वो हमें फील हो, ठीक है। ये देखें इस तरीके से ये कॉर्न सूप की शक्ल जिस तरह हमें चाहिए वो बिल्कुल रेडी हो गई है और हमें यहाँ पे नज़र आ रही है, जैसे रेस्टोरेंट्स में हम ऑर्डर करते हैं chicken corn soup, just like that जो है हमें यहाँ पे मिल रहा है। अच्छा जी, यहाँ पे ये कॉर्न सूप जो है हमारा पक रहा है, इसको थोड़ा सा और टाइम देते हैं अंडा डाल के ताकि वो एक आध मिनट में पक जाए। एरियल जो है अगेन, जैसे कि आपको हर चीज़ में कन्वीनियंस आजकल हमें रिक्वायर है, टाइम सेविंग जो है हमारा एक बड़ा एक इशू है कि हमारा टाइम जो है बहुत कंज्यूम हो जाता है वॉशिंग में और डिफरेंट हाउस चोर्स में, तो उन हाउस वाइफ्स के लिए एक बड़ी आसानी है कि वो एरियल के साथ अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकती हैं, क्योंकि एरियल में इतनी स्ट्रेंथ है कि जो आपके कपड़ों से दाग धब्बों को एक ही धुलाई में और एक ही चांस में जो है आपको उन चीज़ों से छुटकारा मिल जाता है। सो इसको ज़रूर प्रैक्टिकली अप्लाई करें अपनी लाइफ में, देखें कैसे ये जो एरियल प्रॉमिस कर रहा है आपसे एक धुलाई का चैलेंज, तो वो उस पर फुलफिल करता है अपनी बात को कि नहीं। सो ये तभी मुमकिन है जब आप इसको लेके आएंगी, परचेज़ करेंगी और इसका एक्सपीरियंस करेंगी, ठीक है जी। ये हमारा सूप भी जो है अगेन एक्सपीरियंस जो है वो हर चीज़ में चाहिए। अगर आप सूप बनाएंगे तो आपको एक्सपीरियंस होगा कि मेरी रेसिपी जो है वो अच्छी है, कन्वीनियंट है, इजी है कि नहीं है। सो इसको भी ट्राई करें और उसकी फीडबैक जो है हमें भेजते रहें। यहाँ पे सूप जो है बिल्कुल कंप्लीट हो गया है, इसको अब डिश आउट करते हैं। डिश आउट करने के बाद थोड़ा सा टाइम बचेगा, डेफिनेटली मैं आपको रिकैप भी करूँगा इसका, ताकि आपको अगर कोई एम्बिग्यूटी है या रेसिपी आपको थोड़ी सी कोई भी चीज़ मिस हो गई है तो वो आपसे, ठीक है जी। अच्छा, ये भी एक ट्रिक होती है, ये मैंने इसके अंदर चमचा रखा इसलिए इसलिए रखा है क्योंकि जो इस तरह के बोल्स होते हैं उनकी कोई गारंटी एज सच नहीं होती कि आप गर्म चीज़ डालें और वो टूट के कड़क करके सारा सूप भी बह जाए और सारी चीज़ें जो है आपकी फारिग हो जाए। I was not sure, तो that's why इसका टेम्परेचर को कम करने के लिए मैंने इसके अंदर चमचा ऐड कर दिया इसके अंदर बेस पे, ताकि हमारा सूप जो है उसका टेम्परेचर और हमारे बोल का टेम्परेचर जो है वो एक जैसा हो जाए। सो ये देखें हमारा आज का जो आ, सिलसिला था चिकन कॉर्न सूप का वो यहाँ पे फिनिश हो गया है। रेसिपी में साथ साथ आपको रिकैप कर देता हूँ। थोड़ी सी हम इसको ग्रीन चिली से जो है गार्निश कर लेते हैं ताकि इसके अंदर थोड़ा सा ग्रीन एलिमेंट ऐड हो जाए। वैसे आपको इसको हरे प्याज से गार्निश करना चाहिए और हरी मिर्चें इसके साथ सिरके में भिगो के सर्व करनी है, जो इसका कॉन्डिमेंट है, इसकी साइड ऑप्शन है, ठीक है जी। ये देखें इसको थोड़ा फाइनली स्लाइस करना है आपने, चॉप करना है ताकि हमारे पास, ठीक है जी, ये हमने यहाँ पे अच्छा ये देखें हमारी यहाँ पे हरी मिर्चें जो है हमने बिल्कुल कुतर ली हैं। ये हम थोड़ी थोड़ी, ठीक है जी, इसके ऊपर ग्रीन जो है उससे गार्निश करेंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, यहाँ पे सूप की रेसिपी को मैं रिकैप कर रहा हूँ, अगर आपसे कोई इंग्रेडिएंट मिस हो गया है तो उसको आप लिस्ट डाउन कर लीजिए ताकि कोई चीज़ रह ना जाए। चिकन कॉर्न सूप आज बन रहा है, उसके लिए हमने लिया एक अदद चिकन ब्रेस्ट 250 ग्राम्स का। उसके अलावा हमने हाफ कप स्वीट कॉर्न ली, टिन की ले लें तो ज़्यादा कन्वीनियंट है। चिकन को हमने चॉप कर लिया, उसका कीमा कर लिया मोटा मोटा, और हमने जो स्वीट कॉर्न है उसको भी कोर्सली ग्राइंड कर लिया, यानी थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया और थोड़ा सा पेस्ट की फॉर्म में रखा। इसके अलावा आपको चाहिए चार कप यखनी मुर्गी की। इसमें सीजनिंग के लिए आपको चाहिए वाइट पेपर, सफ़ेद मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून, नमक आपको चाहिए हाफ टी स्पून, और इसके अलावा आपको सोया सॉस चाहिए वन टू टू टी स्पून जितना आपका टेस्ट है। कॉर्नफ्लावर आपको हाफ कप चाहिए और एक अदद अंडा चाहिए। आपने चिकन की यखनी को बॉईल करना है, उसमें आपने चॉप जो कीमा है वो ऐड करके उसको पकाना है। जब थोड़ा सा उसमें बॉईल आ जाएगा तो आप उसके अंदर मकई के दाने ऐड करें और दोनों चीज़ों को इस हद तक पकाएं कि वो गल जाए। फिर आप इसको कॉर्नफ्लावर डाल के थिक करेंगे, इसके अंदर नमक, मिर्च और सोया सॉस को ऐड करेंगे अपनी सीजनिंग के अकॉर्डिंगली, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। उसके बाद उसको उस वक्त तक पकाएंगे कि कॉर्नफ्लावर जो वो गाढ़ा हो जाए और उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। लास्ट में आप एक अदद अंडा फेंट के ऐड करेंगे, उसको घुमाएंगे, उसको थोड़ा सा आप घुमाएंगे और उसके बाद जो है उस फिनिश करके उसको आप सर्व करेंगे, जिससे मैंने यहाँ पे पाइपिंग हॉट सर्व किया है। इसको चिली सॉस के साथ और विनेगर एंड चिली के साथ सर्व करें। ये इसके कॉन्डिमेंट्स हैं जो इसके साथ बड़ा कॉम्प्लीमेंट करते हैं इसको। एरियल को मत भूलिएगा क्योंकि एरियल जो है वो भी आपकी लाइफ को कन्वीनियंट करता है। जैसा कि मुझे होपफुली उम्मीद है कि मेरी रेसिपीज़ भी आपकी लाइफ को ईजी कर रही होंगी। तो डेफिनेटली अगले आ, अगले रोज़ इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आपसे कल किसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।
Jee Saheeli cooking segment was presented by.
तो किसने जीता एक धुलाई चैलेंज? एरियल एक धुलाई चमकदार।